नमस्कार दोस्तों, Radio Hindustan से मैं आरजे वर्षा अग्रवाल सुनाने जा रही हूँ एक Sant की कहानी, जो कि बहुत ही सुंदर है। Sant Mahima. मथुरा में एक Sant रहते थे, उनके बहुत से शिष्य थे। उन्हीं में से एक Seth जगतराम भी थे। जगतराम का लंबा चौड़ा कारोबार था। वे कारोबार के सिलसिले में दूर की यात्राएँ किया करते थे। कारोबार के सिलसिले में दूर दूर की यात्राएँ किया करते थे। एक बार वे कारोबार के सिलसिले में कन्नौज गए। कन्नौज अपने खुशबूदार इत्रों के लिए प्रसिद्ध है। उन्होंने एक इत्र की एक महँगी शीशी Sant को Sant को भेंट करने के लिए खरीदी। Seth जगतराम कुछ दिनों बाद काम खत्म होने पर वापस मथुरा लौटे। अगले दिन वे Sant की कुटिया पर उनसे मिलने गए। Sant कुटिया में नहीं थे। पूछा तो जवाब मिला कि यमुना किनारे गए हैं स्नान ध्यान के लिए। जगत राम घाट की तरफ़ चल दिए। देखा कि Sant घुटने पर पानी में खड़े यमुना नदी में कुछ देख रहे हैं और मुस्कुरा रहे हैं। तेज चाल से वे Sant के नज़दीक पहुँचे, प्रणाम करके बोले, आपके लिए कन्नौज से इत्र की शीशी लाया हूँ। Sant ने कहा, लाओ दो। Seth जगतराम ने इत्र की शीशी Sant के हाथ में दे दी। Sant ने तुरंत वह शीशी खोली और सारा इत्र यमुना में डाल दिया और मुस्कुराने लगे। जगतराम यह दृश्य देखकर उदास होकर सोचा, एक बार भी इत्र इस्तेमाल नहीं किया, सूंघा भी नहीं, पूरा इत्र यमुना में डाल दिया। वे कुछ न बोले, उदास मन से घर वापस लौट गए। कई दिनों बाद जब उनकी उदासी कुछ कम हुई तो Sant की कुटिया में उनके दर्शन के लिए गए। Sant कुटिया में अकेले आँखें मूंदे बैठे थे और भजन गुनगुना रहे थे। आहट हुई तो Seth को द्वार पर देखा, प्रसन्न होकर उन्हें पास बुलाया और कहा, उस दिन तुम्हारा इत्र बड़ा काम कर गया। Seth ने आश्चर्य से Sant की तरफ़ देखा और पूछा, मैं कुछ समझा नहीं। Sant ने कहा, उस दिन यमुना में Radha जी और श्री Krishna की Holi हो रही थी। श्री Radha जी ने श्री Krishna के ऊपर रंग डालने के लिए जैसे ही बर्तन में पिचकारी डाली, उसी समय मैंने तुम्हारा इत्र बर्तन में डाल दिया। सारा इत्र पिचकारी से रंग के साथ श्री Krishna के शरीर में चला गया और भगवान श्री Krishna इत्र की महक से महकने लगे। तुम्हारे लाए इत्र ने श्री Krishna और श्री Radha रानी की Holi में एक नया रंग भर दिया। तुम्हारी वजह से मुझे भी श्री Krishna और Radha जी के दर्शन हुए। Seth जगतराम आँखें फाड़े Sant को देखते रहे। उनकी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। Sant ने Seth की आँखों में अविश्वास की झलक देखी तो कहा, शायद तुम्हें मेरी बात पर विश्वास नहीं हो रहा। जाओ, मथुरा के श्री Krishna Radha के मंदिर के दर्शन करके आओ, फिर कुछ कहना। Seth जगतराम मथुरा के स्थित सभी श्री Krishna Radha के मंदिरों में गए। उन्हें सभी मंदिरों में श्री Krishna Radha की मूर्ति से अपने इत्र की महक आती हुई प्रतीत हुई। Seth जगतराम का इत्र श्री Krishna और श्री Radha जी ने स्वीकार कर लिया था। वे Sant की कुटिया में वापस लौटे और Sant के चरणों में गिर पड़े। Sant की आँखों से आंसुओं की धारा बह बह निकली।
Sant की आँखें भी प्रभु श्री Krishna की याद में गीली हो गई। Seth जगतराम को Sant जी का अधिकार मालूम हुआ कि Sant महात्मा भले ही हमारे जैसे दिखते हों, रहते हों, लेकिन वह हर वक्त ईश्वर में मन लगाए रहते हैं और हम जैसों को यह अधिकार तब प्राप्त होगा जब हमारी भक्ति बढ़े, नाम सिमरन बढ़े और हमारी श्रद्धा बढ़े। जय श्री राधे राधे। तो दोस्तों, कैसी लगी कहानी? बहुत ही सुंदर ये कहानी थी। इसी के संग लेते रहेगा श्री राम का नाम, करते रहिएगा अपना काम। और ये है Radio Hindustan. साथ ही जल बचाएँ, जल बचाना सिखाएँ, पेड़ पौधे लगाएँ, पेड़ पौधे लगाना सिखाएँ। और हाँ, एक बात याद रखिएगा, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, यानी Radio Hindustan के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी के संग धन्यवाद।